Hi guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग मल्टीप्लेक्स्ड सेवन सेगमेंट डिस्प्ले और Atmega8 की हेल्प से Visitor Counter को बना के देखेंगे। सो, इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको ज़रूर से यहाँ से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो, फिलहाल हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो, यहाँ पर सबसे पहले हम लोग अपने सर्किट डायग्राम को समझ लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोग एक मल्टीप्लेक्स्ड सेवन सेगमेंट डिस्प्ले को यूज़ करने वाले हैं। तो इसकी जो यहाँ पर डेटा पिन्स हैं, इन डेटा पिन्स को हम लोग पोर्ट डी से कनेक्ट करने वाले हैं, ठीक है। और इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर फोर सेलेक्ट लाइंस हैं। तो इन सेलेक्ट लाइंस को बेसिकली हम लोगों ने PC1, PC2, PC3 और PC4 में कनेक्ट किया हुआ है। और फिलहाल हम लोग यहाँ पर दो बटन्स को भी कनेक्ट कर रहे हैं अपने PB0 और PB1 से, ठीक है। यहाँ पर बेसिकली जो PB0 से कनेक्टेड है ये हम लोगों का बटन नहीं होगा, ये एक सेंसर होगा। बट यहाँ पर जो हम लोगों का प्रोटीएस है इसमें Sensors हमको मिलते नहीं हैं, इस वजह से मैंने यहाँ पर फिलहाल बटन यूज़ किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर ये बेसिकली हम लोगों का एक इंक्रीमेंट सेंसर है, मतलब कि जब भी ये सेंसर आपका कोई चीज़ को डिटेक्ट करेगा तो हम लोगों को यहाँ पर जो सेवन सेगमेंट है इसमें जो वैल्यूज़ डिस्प्ले हो रही हैं इनकी वैल्यूज़ को इंक्रीमेंट करना होगा। और सेकेंडली हम लोगों का जो रिसेट बटन है ये बेसिकली जो काउंटिंग है इसको रिसेट करने के लिए है, मतलब कि जब भी आप इसको प्रेस करेंगे तो आप लोगों का यहाँ पर जो भी वैल्यूज़ होंगी वो रिसेट होके ज़ीरो हो जाएंगी। और इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान देनी है, फिलहाल हम लोग यहाँ पर जो Microcontroller है इसको एक्सटर्नल क्रिस्टल ऑसिलेटर से रन कर रहे हैं और ये जो ऑसिलेटर है इसकी इनिशियली जो फ्रीक्वेंसी है वो 12 मेगाहर्ट्ज है, ठीक है। तो ये हम लोगों का सिंपल सा सर्किट है। अब इसमें देखिए जब भी आपका यहाँ पर इंक्रीमेंट सेंसर सेंस करेगा तो हम लोग यहाँ पर अपने जो सेवन सेगमेंट है इनकी वैल्यूज़ को इंक्रीमेंट करवाएंगे। और जब भी आप यहाँ पर रिसेट बटन को प्रेस करेंगे तो आप लोगों को जो भी यहाँ पर वैल्यूज़ इंक्रीमेंट हुई थी उनको रिसेट करके ज़ीरो करना है, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग अपनी प्रोग्रामिंग को यहाँ पर देख लेते हैं। सो, फिलहाल हम लोग यहाँ पर दो अलग अलग प्रोग्राम्स को डिस्कस करने वाले हैं। ये जो हम लोगों का प्रोग्राम है ये सिंपल है और इसके बाद हम लोग एक और प्रोग्राम को देखेंगे जिसमें बेसिकली हम लोग यहाँ पर Timer टू के इंटरप्ट को यूज करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इस सिंपल वाले प्रोग्राम को देख लेते हैं। सो, इस प्रोग्राम में सबसे पहले हम लोगों ने अपने सीपीयू की फ्रीक्वेंसी 12 मेगाहर्ट्ज यहाँ पर डिफाइन की है और इसके बाद आप लोगों ने यहाँ पर avr/io.h और util/delay.h नाम की जो दो हेडर फाइल्स हैं इनको इंक्लूड किया है। नेक्स्ट इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर जो पोर्ट डी है उसको एसएसडी पोर्ट नाम दिया और जो पोर्ट सी है इसको एसएल पोर्ट नाम दे दिया। फिर जो हम लोगों का PC4, PC3, PC2 और PC1 है इनको भी हम लोगों ने अलग अलग नेम्स यहाँ पर दिए हैं। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर डिस्प्ले नाम का एक फंक्शन डिक्लेयर किया है, ठीक है। और इस फंक्शन के अंदर आप देख सकते हैं हम लोग चार आर्ग्यूमेंट्स को यूज करने वाले हैं और ये जो हम लोगों के आर्ग्यूमेंट्स हैं सारे के सारे इंट टाइप के हैं। और फंक्शन की अगर आप बात करें तो ये हम लोगों का आ, कोई भी वैल्यू यहाँ पर रिटर्न नहीं करेगा, ठीक है। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर आईएनसी डेटा नाम के एक और फंक्शन को डिक्लेयर किया है। ये जो फंक्शन है ये बेसिकली हम लोगों का जो डेटा है उसको इंक्रीमेंट करने वाला है, ठीक है। और इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हम लोगों ने एक अनसाइंड इंट टाइप का एरे बनाया है जिसका नाम डिजिट है। और इस एरे के अंदर हम लोगों ने जीरो से लेकर नाइन तक के जो डिजिट्स के पैटर्न्स बनते हैं कॉमन कैथोड के लिए उनको स्टोर किया हुआ है। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर इंट टाइप के चार ग्लोबल वेरिएबल्स को डिक्लेयर किया है जिनका नाम डेटा वन टू थ्री फोर हम लोगों ने रखा है, ठीक है। और इनके अंदर बेसिकली हम लोग यहाँ पर कुछ ना कुछ डेटा को स्टोर करने वाले हैं। क्या स्टोर करेंगे वो हम आगे देखेंगे। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर अनसाइंड इंट टाइप के दो वेरिएबल्स को डिक्लेयर किया है। इसमें फर्स्ट वाला जो है इसको हम लोगों ने नाम दिया है सेंसर स्टेटस, ठीक है। जो भी हम लोगों का यहाँ पर सेंसर डिटेक्ट करेगा उसके करस्पॉन्डिंग जो भी वैल्यूज हम लोगों को यहाँ पर मिलेंगी, या यहाँ पर बेसिकली जीरो या फिर वन आपको मिलती हैं, तो वो वैल्यू हम लोग यहाँ पर सेंसर स्टेटस नाम के वेरिएबल के अंदर होल्ड करेंगे। और सेकेंडली जो हम लोगों का दूसरा वेरिएबल है इसका नाम रीसेट बटन है। ये बेसिकली हम लोगों का जो बटन है उसके स्टेटस को होल्ड करेगा। और इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हम लोगों का मेन फंक्शन है। Now main function के अंदर सबसे पहले हम लोग यहाँ पर D D R D is equal to zero X F F लिख रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हम लोग यहाँ पर जो पोर्ट डी है उसको आउटपुट डिफाइन करना चाहते हैं, क्योंकि वहां पर हम लोगों का जो सेवन सेगमेंट डिस्प्ले है उसकी डेटा लाइंस हैं, तो इस वजह से आप लोगों ने यहाँ पर D D R D is equal to zero X F F लिखा है। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों को यहाँ पर सेलेक्ट लाइंस को भी आउटपुट डिफाइन करना पड़ेगा, ठीक है। तो S L one two three four जो है वो P C one two three four से कनेक्टेड है, तो इसके करस्पॉन्डिंग आप लोगों ने यहाँ पर D D R C is equal to zero B zero zero one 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 zero दे दिया है। इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर वाइल वन लूप है, या फिर आप कह सकते हैं ये आपका एक इनफाइनाइट लूप है। अब इस लूप के अंदर क्या हो रहा है इस चीज को हम लोग समझ लेते हैं। सो वाइल लूप के अंदर सबसे पहले हम लोग यहाँ पर डिस्प्ले नाम के फंक्शन को कॉल कर रहे हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं डेटा वन, डेटा टू, डेटा थ्री और डेटा फोर की वैल्यूज को हम लोग यहाँ पर इस फंक्शन के थ्रू पास करने वाले हैं। तो ये फंक्शन एग्जैक्टली क्या करने वाला है इस चीज को समझने के लिए हम लोगों को इस फंक्शन की डेफिनेशन को देखना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हम लोगों का डेफिनेशन हम लोगों ने लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए हम लोगों का डेटा वन, डेटा टू, डेटा थ्री और डेटा फोर की जो भी वैल्यूज थी वो हम लोगों के D one, D two, D three और डी फोर के अंदर आ जाएंगी। तो आप कह सकते हैं यहाँ पर D one, D two, D three और डी फोर इन चारों में ही फिलहाल जीरो वैल्यूज हमको मिलेंगी, ठीक है। और इसके बाद आप देखिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पर सेवन सेगमेंट वन को एक्टिवेट कर रहे हैं। इसके लिए आप लोगों ने एस एल टू, थ्री और फोर को वन देना है। और इसके बाद आप लोग यहाँ पर जो भी डेटा ट्रांसमिट करना चाहते हैं अपने फर्स्ट वाली सेवन सेगमेंट में उसको यहाँ से आप ट्रांसमिट कर रहे हैं। फिर हम लोगों ने यहाँ पर वन मिली सेकेंड का डिले दिया। नेक्स्ट इसके बाद हम लोगों को यहाँ पर सेकंड वाली सेवन सेगमेंट को सेलेक्ट करना है तो उसके लिए आप लोगों ने S L one S L three और एस एल फोर को वन देना होगा। रेस्ट आपका जो एस एल टू है इसको आप जीरो ही देंगे, ठीक है। और इसके बाद आप लोग जो भी डेटा वहां पर सेकंड वाली सेवन सेगमेंट पे डिस्प्ले करना चाहते हैं उसके करस्पॉन्डिंग आप लोगों ने यहाँ पर ये लाइन लिखी है। इसके बाद आप लोग यहाँ पर थर्ड वाली सेवन सेगमेंट को सेलेक्ट करेंगे, फिर जो भी डेटा उसमें ट्रांसमिट करना चाहते हैं उसको आप यहाँ पर इस लाइन से ट्रांसमिट करेंगे, फिर आप एक डिले देंगे। फिर अगेन आप लोग यहाँ पर फोर्थ वाली जो सेवन सेगमेंट है इसको सेलेक्ट करेंगे और जो भी डेटा आप ट्रांसमिट करना चाहते हैं उसको यहाँ से ट्रांसमिट करेंगे। Then again यहाँ पर एक आप वन मिली सेकेंड का डिले दे देंगे, ठीक है। तो ये हम लोगों का फंक्शन है जिसके थ्रू हम लोग जो सेवन सेगमेंट है उसमें अपनी वैल्यूज को ट्रांसमिट कर रहे हैं या फिर आप कह सकते हैं डिस्प्ले करवा रहे हैं। तो अब फर्स्ट टाइम में हम लोगों का यहाँ पर जो सेवन सेगमेंट्स हैं वहां पर जीरो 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 और जीरो प्रिंट होगा क्योंकि initially D one, D two, D three और डी फोर में वैल्यूज सारी जीरो है, ठीक है। अब ये जो फंक्शन है कंप्लीटली यहाँ पर एग्जीक्यूट होगा और उसके बाद फिर से मेन में रिटर्न हो जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं इसके बाद क्या हो रहा है मेन के अंदर। सो मेन फंक्शन के अंदर इसके बाद हम लोग PB0 और PB1 में जो सेंसर और बटन कनेक्ट है इनके स्टेटस को चेक कर रहे हैं और जो भी यहाँ पर स्टेटस होगा उसको स्टोर कर रहे हैं अपने सेंसर स्टेटस और रिसेट बटन नाम के वेरिएबल के अंदर, ठीक है। अब इसके बाद जब हम लोगों का यहाँ पर स्टेटस स्टोर हो जाएगा तो उसके बाद हम लोग यहाँ पर अपनी कंडीशंस लगाएंगे। सो, कंडीशंस में सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पर सेंसर की कंडीशन लगाई है। अगर आप लोगों का सेंसर यहाँ पर कोई चीज़ डिटेक्ट करता है तो उसके करस्पॉन्डिंग देखिए हम लोग यहाँ पर सबसे पहले एक डिबाउंस टाइम देंगे। फिलहाल हम लोगों ने यहाँ पर 250 मिली सेकेंड्स का ये डिबाउंस टाइम दिया है, ठीक है। ये बेसिकली वेरी कर सकता है। और इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर INC data नाम का जो फंक्शन है इसको यहाँ पर कॉल किया है, ठीक है। ये जो हम लोगों का फंक्शन है ये बेसिकली हम लोगों के जो सेवन सेगमेंट में वैल्यूज डिस्प्ले होने वाली हैं उसकी वैल्यूज को इंक्रीमेंट करता है। तो इसके बाद हम लोगों ने इस फंक्शन को देख लेना होगा, ठीक है। ये हम लोगों का फंक्शन है। तो देखिए सबसे पहले आप लोग यहाँ पर क्या करेंगे, डेटा फोर जो है इसकी वैल्यू को इंक्रीमेंट करेंगे। देखिए इनिशियली यहाँ पर डेटा वन टू थ्री फोर में सब में वैल्यू जीरो है, ठीक है। अब इसके बाद जब फर्स्ट टाइम में हम लोगों का सेंसर सेंस करेगा तो हम लोग यहाँ पर डेटा फोर जो है इसकी वैल्यू को इंक्रीमेंट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अब डेटा फोर में आपकी वैल्यू वन हो चुकी होगी, बाकियों में आपकी जीरो जीरो और जीरो ही रहेगी। तो अब इसके बाद देखिए फिर हम लोग यहाँ पर चेक कर रहे हैं अपने डेटा फोर की वैल्यू को। अगर ये आपकी नाइन से ग्रेटर हो जाती है तो उसके बाद हम लोग यहाँ पर फिर से डेटा फोर को जीरो कर रहे हैं, डेटा थ्री को आप लोग इसके बाद इंक्रीमेंट करते हैं। तो इनिशियली ये वाली कंडीशन तो हमारी चलेगी नहीं, ठीक है, कोई भी कंडीशन आपकी यहाँ पर चलेगी नहीं। यहाँ पर सिंपली आपका डेटा फोर की वैल्यू इंक्रीमेंट हो जाएगी वन से और उसके बाद आपका फंक्शन जो है फिर से मेन में रिटर्न कर जाएगा, ठीक है। तो हम लोगों का यहाँ पर डेटा फोर की अब वैल्यू वन हो चुकी है। इसके बाद हम लोग यहाँ पर एक और कंडीशन लगा रहे हैं रिसेट बटन की। अगर आपका रिसेट बटन यहाँ पर प्रेस होता है तो उस केस में सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देखिए डिबाउंस टाइम दे रहे हैं और इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर सारे जो यहाँ पर वैल्यूज हैं डेटा वन टू थ्री फोर की, इनको जीरो कर लेना है अगर आपका रीसेट बटन प्रेस होगा तो। तो फिलहाल हम लोग सपोज करते हैं कि हम लोग यहाँ पर जो रीसेट बटन है इसको प्रेस नहीं करने वाले हैं और जो हम लोगों का सेंसर है वो बार बार ऑब्जेक्ट्स को डिटेक्ट करने वाला है, ठीक है। तो जैसे ही आप लोगों के सेंसर के सामने फर्स्ट टाइम कोई ऑब्जेक्ट आएगा तो हम लोगों का यहाँ पर जो डेटा है वो इंक्रीमेंट हो जाएगा, ठीक है। अब डेटा इंक्रीमेंट होने के बाद देखिए हम लोगों की जो कंडीशंस हैं वो चलेंगी। Then again हम लोग यहाँ पर डिस्प्ले नाम के फंक्शन को कॉल करेंगे। अब देखिए यहाँ पर डेटा वन टू थ्री में तो वैल्यू जीरो है, बट डेटा फोर में अब वैल्यूज वैल्यू वन हो चुकी है, ठीक है। तो इसके करस्पॉन्डिंग अब आप लोगों का जो सेवन सेगमेंट है उसमें भी वैल्यू जीरो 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 वन दिखाएगा। अब इसके बाद अगेन हम लोगों का जो सेंसर और बटन है वो अपने स्टेटस को चेक करेंगे और उसके करस्पॉन्डिंग जो यहाँ पर हम लोगों के वेरिएबल्स हैं उनको अपडेट करेंगे। अगर इनमें से कोई भी बटन आपका प्रेस नहीं होगा तो उस केस में हम लोगों की इन दोनों में से कोई भी कंडीशन नहीं चलेगी। तो फिर से आप लोगों का यहाँ पर जो डिस्प्ले नाम का फंक्शन है वो कॉल होगा, फिर से आप लोगों को यहाँ पर वैल्यू जीरो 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 वन मिलेंगी, ठीक है। और अगेन इसके बाद हम लोगों का अगर सेंसर यहाँ पर कोई चीज़ को डिटेक्ट करता है तो फिर से हम लोग यहाँ पर इंक्रीमेंट डेटा नाम का जो फंक्शन है उसको कॉल करेंगे, तो उसके थ्रू आप लोग यहाँ पर बार बार अपनी जो वैल्यूज़ हैं उनको इंक्रीमेंट करेंगे, ठीक है। अब सपोज कीजिए ये वैल्यू हम लोगों की वन टू थ्री होते हुए नाइन पहुंची, ठीक है। नाइन होने के बाद जब वो टेन वैल्यू होगी तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, जब ये वैल्यू टेन होगी तो इसके करस्पॉन्डिंग हम लोग डेटा फोर जो है इसकी वैल्यू को जीरो कर रहे हैं और डेटा थ्री की वैल्यू को आप यहाँ पर वन कर रहे हैं। तो अल्टीमेटली आप यहाँ पर बेसिकली करेंगे क्या कि जो थर्ड डिस्प्ले है इसमें वन प्रिंट करेंगे और फोर्थ वाली में अब जीरो प्रिंट होगा, ठीक है। और इसके बाद फिर अगेन हम लोगों का यहाँ पर क्या होगा, चीज़ें डिस्प्ले होंगी। इसके बाद हम लोगों का यहाँ पर डेटा फोर की वैल्यू जीरो हो चुकी है, तो अगेन आप लोगों का यहाँ पर ये कंडीशन तो सही नहीं होगी, तो हम लोगों का यहाँ पर डेटा फोर की वैल्यू अगेन यहाँ पर इंक्रीमेंट होगी, जीरो से वन होगी, टू होगी, थ्री होगी, ऐसे करते करते फिर से नाइन तक जाएगी। इस बीच में आप लोगों का जो डेटा थ्री है उसकी वैल्यू फिलहाल अब वन हो चुकी है, ठीक है। तो इसके करस्पॉन्डिंग आप देख सकते हैं हम लोगों का यहाँ पर क्या प्रिंट होगा, जीरो जीरो वन और इसके बाद डेटा फोर की जो भी वैल्यू होगी। तो यहाँ पर इनिशियली आपका डेटा फोर में वैल्यू वन अगर होती है तो आपको इलेवन दिखाएगा, फिर टू होती है तो ट्वेल्व दिखाएगा, ऐसे करते करते नाइनटीन तक जाएगा। फिर जैसे आप लोगों का यहाँ पर वैल्यू नाइनटीन डिस्प्ले होती है उसके बाद नेक्स्ट जो कंडीशन आएगी उसमें अगेन हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, डेटा फोर को नाइन से जीरो कर देंगे और डेटा थ्री को टू कर देंगे। तो नाइनटीन के बाद आपको यहाँ पर ट्वेंटी डिस्प्ले होगा, ठीक है। और ये चीज़ आप लोगों की तब तक चलती रहेगी जब तक हम लोगों की यहाँ पर वैल्यूज 99 डिस्प्ले नहीं होती हैं, ठीक है। अब जैसे 99 वाली कंडीशन के बाद हंड्रेड वाली कंडीशन आएगी तो हम लोगों का ये चीज़ चलेगी, ठीक है। तो इस केस में आप लोग यहाँ पर डेटा टू को वन कर देंगे तो वहाँ पर आपका जीरो वन जीरो जीरो डिस्प्ले हो जाएगा।
सेम ऐसे ही आप लोगों की ये जो कंडीशन है ये 999 तक चलेगी और ये वाली जो कंडीशन है 9999 तक चलेगी। अब जैसे आप लोगों की यहाँ पर वैल्यू 9999 हो जाएगी तो उसके करस्पॉन्डिंग यहाँ पर आप क्या करेंगे कि इस वैल्यू को इतना ही रहने देंगे, क्योंकि इससे ज़्यादा हम लोग यहाँ पर डिस्प्ले नहीं करवा सकते हैं। मतलब कि इसके बाद अगर सेंसर कुछ भी सेंस करेगा तो भी आप लोगों ने इस वैल्यू को इतना ही रखना है, क्योंकि हम लोगों की मैक्सिमम वैल्यू है, इससे ज़्यादा हम वहाँ पर डिस्प्ले नहीं करवा सकते हैं, ठीक है। और इस बीच में अगर आप लोग यहाँ पर जो पी बी वन में बटन कनेक्ट है इसको प्रेस करते हैं तो आप लोगों का यहाँ पर क्या होगा, सारी वैल्यूज ज़ीरो हो जाएंगी, ठीक है। तो ये हम लोगों का प्रोग्राम है, इसको हम लोग अब यहाँ से बिल्ड करते हैं। सो बिल्ड हो चुका है हम लोगों का प्रोग्राम। नेक्स्ट इसको हम लोग यहाँ से सिमुलेट करके देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इनिशियली वैल्यू 0 0 0 और 0 हमको दिख रही है। अब जैसे ही हम लोग यहाँ पर इंक्रीमेंट सेंसर जो है इसको प्रेस करते हैं तो आप देखिए हम लोगों की यहाँ पर वैल्यू 1 हो गई। फिर से अगर आप इसको प्रेस करते हैं तो ये 2 होगी, 3, 4 और ये इंक्रीमेंट होती रहेगी, ठीक है। और अगर यहाँ पर आप जो पी बी वन से कनेक्टेड बटन है या फिर रीसेट बटन है इसको प्रेस करते हैं तो देखिए हम लोगों की ये वैल्यू जो है वो अगेन यहाँ से ज़ीरो हो जाएंगी। तो ये हम लोगों का है सिंपल सा Visitor Counter, ठीक है। अब इसमें एक प्रॉब्लम है, देखिए जब भी हम लोग यहाँ पर बटन को प्रेस कर रहे हैं तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो आउटपुट आ रहा है वो फ्लिकरिंग टाइप है, ठीक है। मतलब कि वो स्टेबल आपको आउटपुट यहाँ पर नहीं मिल रहा है। ये आपका जो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड डिस्प्ले है वो ऑफ हो रही है, ये देखिए, ठीक है। तो वैसे ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है नहीं, बट फिर भी अगर आप यहाँ पर स्मूथ आउटपुट चाहते हैं तो उसके लिए हम लोगों को यहाँ पर इंटरप्ट को यूज करना पड़ेगा, ठीक है। अब पहले हम लोग समझते हैं कि हम लोगों का यहाँ पर ये जो प्रॉब्लम है ये जनरेट क्यों हो रही है। देखिए ये सब चीज़ें जो है वो जनरेट हो रही है हम लोगों के ये डिबाउंस टाइम की वजह से, ठीक है। अब होगा क्या, देखिए जैसे ही आपका सेंसर डिटेक्ट कर रहा है तो हम लोग क्या है यहाँ पर 250 मिली सेकेंड्स तक वेट कर रहे हैं। और जब आप यहाँ पर 250 मिली सेकेंड्स तक वेट करेंगे तो हम लोगों का क्या होगा कि ये जो डिस्प्ले फंक्शन में चीज़ें डिस्प्ले होनी थी ना वो नहीं हो पाएंगी, ठीक है। हम लोगों का लास्ट टाइम जो ट्रांसमिट हुआ था डेटा वही हम लोगों को यहाँ पर डिस्प्ले होगा, ठीक है, ये ये वाला। बाकी चीज़ें हम लोगों की क्योंकि यहाँ पर एग्जीक्यूट नहीं हो रही हैं बार बार, तो इस वजह से क्या है आप लोगों का यहाँ पर ये जो तीन डिस्प्लेज हैं ये आपको ऑफ यहाँ पर होती हुई नजर आती हैं। अब यहाँ पर देखिए क्या प्रॉब्लम है कि अगर आप इसको हटा देते हैं, इस डिले को अगर आप हटाते हैं तो देखिए यहाँ पर क्या प्रॉब्लम होगी कि आपका ये सेंसर एक बार में प्रेस होने में ही बहुत सारी वैल्यूज को इंक्रीमेंट कर देगा। ये देखिए ये 50 पहुंचा दी, फिर से प्रेस कीजिए तो ये 100 पहुंच जाएगा, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पर डिबाउंस टाइम भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हाँ, यहाँ पर एक काम ये हो सकता है कि आप लोग एक्सटर्नल इंटरप्ट को यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं अपने बटन को या फिर सेंसर को कनेक्ट करने के लिए, एक तरीका तो वो है, ठीक है। और दूसरा तरीका यहाँ पर यह है कि आप लोग डिबाउंस टाइम को यूज कर लीजिए, बट जो भी चीज़ें हम लोग यहाँ पर मेन फंक्शन के थ्रू अपने सेवन सेगमेंट में डिस्प्ले करवा रहे हैं वो चीज़ आपको अवॉइड करनी होगी। उसकी जगह हम लोग सेवन सेगमेंट में जो भी डेटा यहाँ पर ट्रांसमिट कर रहे थे उसको आप लोग Timer के इंटरप्ट के थ्रू कीजिए। सपोज कीजिए आप लोग Timer टू के थ्रू यहाँ पर वन मिली सेकेंड का एक इंटरप्ट जनरेट करवा सकते हैं, तो उसमें यह होगा कि हर एक मिली सेकेंड के बाद आपका जो इंटरप्ट है वो ट्रिगर होगा और उस इंटरप्ट के आईएसआर के थ्रू आप लोग यहाँ पर हर एक मिली सेकेंड के बाद अपने डेटा को अलग अलग सेवन सेगमेंट डिस्प्ले में ट्रांसमिट करवा सकते हैं। ठीक है, तो ये हम लोगों के अलग अलग तरीके हैं। फिलहाल ये वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है तो यहाँ पर हम लोग इसको डिस्कस नहीं करेंगे। आ, मैं नेक्स्ट वीडियो में इस चीज़ को आपको आगे समझाऊंगा। ठीक है, तो नेक्स्ट फिलहाल अभी हम लोगों ने जो प्रोग्राम देखा है इसको हम लोग हार्डवेयर में इंप्लीमेंट करके देख लेते हैं।
सो, हार्डवेयर को हम लोग यहाँ पर प्रोग्राम कर चुके हैं और आप इनिशियली देख सकते हैं हम लोगों को यहाँ पर जीरो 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 और जीरो वैल्यू डिस्प्ले हो रही है। ठीक है, और हम लोग यहाँ पर एक आईआर सेंसर को यूज करने वाले हैं और ये जो सेंसर है ये हम लोगों के ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट करेगा। सेकेंडली हम लोगों ने एक बटन को भी यहाँ पर यूज किया है और इस बटन के थ्रू बेसिकली हम लोग अपनी जो भी यहाँ पर वैल्यू इंक्रीमेंट हुई होगी उसको फिर से रिसेट कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिए अब जैसे ही हम लोगों के आईआर सेंसर के सामने से कोई ऑब्जेक्ट मूव करेगा वैसे ही हम लोगों का यहाँ पर जो वैल्यू है सेवन सेगमेंट में ये इंक्रीमेंट होती हुई आपको नजर आएगी। ठीक है, तो देखते हैं हम लोग। अब जैसे ही फर्स्ट टाइम हम लोगों का यहाँ से कोई चीज गुजरेगा तो आप देख सकते हैं वैल्यू वन हो चुकी है। फिर से अगर कोई यहाँ से जाएगा तो ये टू हो जाएगी। फिर से अगर आप यहाँ से देखते हैं तो ये थ्री हो जाएगी। अगेन आप देख सकते हैं ये वैल्यू हमारी इंक्रीमेंट हो रही है जैसे जैसे यहाँ पर ऑब्जेक्ट डिटेक्ट होगा। ठीक है, अब इसके बाद नाइन के बाद हम लोगों की यहाँ पर वैल्यू टेन हो जाएगी। ठीक है, अब इसके बाद अगर आप लोग यहाँ पर अपनी वैल्यूज को रिसेट करना चाहते हैं तो हम लोगों के पास यहाँ पर ये बटन है। इस बटन को प्रेस करते ही यहाँ पर हम लोगों का ये जो वैल्यू है वो जीरो हो जाएगी। तो ये हम लोगों का है Unidirectional Visitor Counter. आने वाली वीडियोस में हम लोग बाई डायरेक्शनल भी देखेंगे। उसमें बेसिकली हम लोगों का एक जो सेंसर है वो वैल्यूज को इंक्रीमेंट करेगा और दूसरा जो सेंसर है वो वैल्यूज को डिक्रीमेंट करेगा। ठीक है, बट फिलहाल अगर हम इस प्रोजेक्ट की बात करें तो यहाँ पर हम लोगों को एक बहुत छोटी सी प्रॉब्लम आ रही थी। वो प्रॉब्लम ये है कि देखिए जैसे हम लोगों का यहाँ पर से कोई चीज गुजरती है तो वैसे हम लोगों का यहाँ पर जो तीन डिजिट्स हैं वो ऑफ हो जाती हैं, फ्लिकरिंग बेसिकली यहाँ पर होती है। स्टेबल आपको यहाँ पर आउटपुट नहीं मिलता है सेवन सेगमेंट पे। और ये क्यों होता है मैंने आपको बताया था, ये डिबाउंस टाइम की वजह से होता है। ठीक है, तो इससे बचने के लिए मैंने आपको दो तरीके बताए थे। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग Timer टू के थ्रू इंटरप्ट जनरेट करेंगे और उस इंटरप्ट के आईएसआर के करस्पॉन्डिंग हम लोग अपना जो ये सेवन सेगमेंट है इसको कंट्रोल करेंगे। सो I hope आप लोगों को फिलहाल इतनी चीजें समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो, बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग जरूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।